नमस्कार दर्शकों, jyotish tantra यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दर्शकों, आज हम बात करने वाले हैं नवंबर 2024 में गर्भधारण के जो उत्तम दिन हैं उनके विषय में हम बात करने वाले हैं। दर्शकों, जैसा कि आपको पता है कि मैंने पिछली वीडियो में अपडेट किया था कि 12 नवंबर को देव उठनी एकादशी है। योग निद्रा के बाद जो भगवान विष्णु हैं वो उठते हैं, तो उसे ही देव उठनी एकादशी कहा जाता है। तो जब तक देव जागृत नहीं होते, जब तक देव नहीं उठते, भगवान विष्णु नहीं उठते, तो कोई भी मांगलिक कार्य जो है वो संपन्न नहीं होता है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि 1 नवंबर की अमावस्या है, ठीक है। 1 नवंबर से लेके 12 नवंबर तक चतुर्मास के ये दिन चलते रहेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि 12 नवंबर को एकादशी है, देव उठनी एकादशी है, तो तब तक तो गर्भधारण जो है बिल्कुल भी संभव नहीं है, ठीक है। तो इसको आपको नोट कर लेना है। जो लोग अभी से ही डेट निकलवाने के लिए प्रयास कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं, तो वो 12 नवंबर तक का वेट करें, ठीक है। उसके बाद जो है 12 नवंबर के बाद में जो है द्वादशी आ जाती है, उसके बाद त्रयोदशी, पूर्णिमा और प्रतिपदा, ये चारों दिन भी जो है गर्भधारण के लिए उत्तम नहीं है। मैं पहले वाली वीडियोस में बता चुका हूँ, द्वादशी, त्रयोदशी, पूर्णिमा, प्रतिपदा और अष्टमी जो ये तिथियां हैं ये गर्भधारण के लिए उत्तम नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो चार्ट में 12 नवंबर तक तो कोई भी चांस नहीं है गर्भधारण के, क्योंकि चतुर्मास चलेगा तब तक। उसके बाद जो है अगर हम तिथियों की बात करें तो द्वादशी, त्रयोदशी, पूर्णिमा और प्रतिपदा पड़ रही है, तो ये 4 दिन भी कट जाएंगे। कहने का मतलब 16 नवंबर तक हम आ चुके हैं, यहाँ तक कोई भी जो है डेट नहीं है गर्भधारण के लिए, कोई भी शुभ दिन नहीं है। उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि है, चंद्रमा जो है बलवान है, यहाँ पे चंद्रमा बलवान है, चंद्रमा बलवान है तो यहाँ पे गर्भधारण किया जा सकता है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तृतीय को भी चंद्रमा बलवान है, चतुर्दशी को, चतुर्थी को भी जो है चंद्रमा बलवान है, तिथि उत्तम है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पंचमी में भी जो है चंद्रमा बलवान है, षष्ठी तक आप जो है गर्भधारण कर सकते हैं। उसके बाद में चंद्रमा क्षीण है, तो ये जो है यहाँ पे उपाय होंगे, ठीक है, उपायों के साथ आप गर्भधारण कर सकते हैं। तो सप्तमी तक चंद्रमा बलवान है, उसके बाद जो तिथि आती है वो आती है अष्टमी। अष्टमी को मैं पहले ही बता चुका हूं, गर्भधारण नहीं होता है किसी भी स्थिति में। उसके बाद हमारे पास में आती है नवमी। नवमी तिथि गर्भधारण के लिए उत्तम है, लेकिन कृष्ण पक्ष होने के कारण चंद्रमा यहाँ पे कमजोर है, तो यहाँ पे भी जो है उपायों के साथ में गर्भधारण होगा। सेम स्थिति जो है 25 नवंबर की भी बनी है, दसवीं तिथि है, कृष्ण पक्ष की, चंद्रमा कमजोर पड़े हुए हैं, मृत नहीं है, कमजोर है, क्षीण है, ठीक है। तो यहाँ पे भी जो है उपायों के साथ में जो है गर्भधारण होगा, ठीक है। तो अभी हमारे पास में अगर हम काउंट करें, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ दिन हैं हमारे पास में नवंबर में गर्भधारण के लिए, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। उसके बाद में एकादशी आ जाती है, यहाँ पे आप देख सकते हैं 26 नवंबर की एकादशी है, फिर द्वादशी है, फिर त्रयोदशी है, त्रयोदशी दो दिन की पड़ रही है, फिर चतुर्दशी है, और यहाँ पे हमारा जो मंथ है नवंबर का वो ख़त्म हो जाता है 26, 27, 28, 29, 30। तो इनमें भी गर्भधारण नहीं होगा, ठीक है। दर्शकों हमारे पास में आठ दिन आए हैं गर्भधारण के लिए। कौन कौन से आए हैं? आठ दिन आए हैं ये गर्भधारण के लिए, और कौन से हैं मैं यहाँ पे आपको एक बार अलग से लिख के मैं बता देता हूँ। सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, चौबीस और पच्चीस, ठीक है, ये नवंबर के दिन हैं। अब बात करते हैं, क्योंकि अभी तक तो हमने जो बेस लेके चले हैं हम वो तिथि का बेस लेके चले हैं। तिथि के बाद में हम जो है कोई त्यौहार देखते हैं, कोई त्यौहार तो नहीं पड़ रहा है, ठीक है। त्यौहार अगर हम बात करें सत्रह, सत्रह तारीख तक, सत्रह के बाद में जो है हमारे पास में डेट आई है, तो सत्रह से पहले जितने भी हमारे पास त्यौहार हैं उन्हें हमें देखने की ज़रूरत नहीं है, उन्हें काउंट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो पहले ही कट चुके हैं, ठीक है। सत्रह के बाद में संकष्टी चतुर्दशी है, ये गणेश जी के पूजन के लिए है, गणेश जी के, ठीक है, गणेश जी के पूजन के लिए है अट्ठारह तारीख। तो अट्ठारह तारीख जो है हमारी ये कट जाएगी, ठीक है, अट्ठारह तारीख को आप अवॉइड करो। उसके बाद में हमारे पास में आती है छब्बीस, छब्बीस तारीख जो है हमारे पास में नहीं है, पच्चीस तारीख तक ही हमारे पास में दिन है, ठीक है। उसके बाद चाहे कुछ भी आ रहा है हमें उनसे कोई मतलब नहीं, ठीक है, क्योंकि वो हमारे पास में डेट है ही नहीं, ठीक है जी। कहने का मतलब ये है कि नॉर्मली गर्भधारण के लिए सत्रह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, चौबीस और पच्चीस, इसका जो बेस है तिथि है, त्योहार है और चंद्रबल है। चंद्रबल देखो, मुहूर्त कोई भी हो, चाहे प्रश्न कुंडली हो, चाहे हमारी लगन कुंडली हो, या कोई भी शुभ अशुभ कार्य हम करते हैं तो उसमें चंद्रबल देखा जाता है। अशुभ कार्य जैसे तंत्र आदि के षटकर्म है उसमें भी चंद्रबल देखा जाता है, ठीक है, क्योंकि चंद्रमा जो है चंद्रमा से जो हम प्रेडिक्शन करते हैं वो डेली प्रेडिक्शन होती है। डेली मतलब पंचांग वाली, मुहूर्त वाली, ठीक है। महीने का जो प्रेडिक्शन होता है वो गुरु से होता है और साल का जो होता है वो सूर्यदेव से होता है, ठीक है। तो इस प्रकार हम करते हैं। तो इसमें जो है चंद्रबल जरूर देखा जाता है। उसके बाद आप अपनी राशि का विचार कर सकते हैं। उसके बाद होता है विचार होरा, लगन और नक्षत्र, ठीक है। ये चीज़ मैं यहाँ पे इसलिए नहीं डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि मैंने जो ये तिथि ली है, मैंने जो टाइम लिया है, उसका जो बेस है वो दिल्ली है, ठीक है। अगर कोई ऑस्ट्रेलिया में बैठ के जो है तिथि देख रहा है और वो सोच रहा है कि मैं इसके अकॉर्डिंग जो है मैं ट्राई कर लूँ, तो वो गलत हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है लगभग जो है छः सात या आठ घंटे का अंतर होता है। कैलिफोर्निया में लगभग बारह घंटे का अंतर होता है, ठीक है। इंडिया में भी टाइम की जो है आगे पीछे होता रहता है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने जो है होरा लगन नक्षत्र नहीं बताए हैं। प्लेस के अकॉर्डिंग जो है ये चीज़ें चेंज हो जाती हैं, तिथियां भी चेंज होती हैं। तो आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपका कोई डाउट है नवंबर में जो शुभ दिन मैंने निकाल के दिए हैं गर्भधारण के लिए, तो आप मुझे नीचे कमेंट में लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए, जय माता दी।